Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे Reasoning के प्रश्नों की, ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है 45 गुने तीन बराबर छह, एक सौ दस गुने पांच बराबर चार, दो सौ आठ गुने चार बराबर क्या होगा। जिस तरीके से आपको यहाँ पे छह मिलेगा उसी तरीके से यहाँ पे चार मिलेगा और उसी तरीके से ये संख्या आपको फाइंड हो जाएगी। लेकिन वो तरीका कौन सा है, 45 और 3 का ऐसा क्या करें कि 6 बन जाए, 110 और 5 का ऐसा क्या रिलेशन बनाए कि हमारा 4 बन जाए। जो रिलेशन यहां बनेगा वही यहां पे बनेगा और वही यहां पे बनेगा। Reasoning में सेम पैटर्न इस्तेमाल होता है सभी जगह पे, तभी आंसर सही आता है। अब देखिए यहां पे 45 और 3 है, 45 और 3 है। अब ये मल्टीप्लाई में 3 है, अगर आप 45 का मल्टीप्लाई 3 से करोगे तो बहुत बड़ी संख्या मिलेगी, 6 से तो कोई संबंध ही नहीं रहेगा, इतनी बड़ी संख्या बनेगी। Reasoning का मतलब होता है दोस्तों कि अगर आपको यहां गुना का साइन है तो जरूरी नहीं है आपको गुना ही करना होगा, आप अपनी तरफ से लॉजिक को ढूंढिए, अपनी तरफ से। जैसे मैंने यहां पे ढूंढा कि मैं यहां पे गुना की जगह पे अगर डिवाइड का साइन ले लूं तो मेरा ये 6 बन सकता है, ठीक है। जैसे कि मैं अगर 3 से इसमें डिवाइड दूंगा ना 45 में, तो 15 बार में डिवाइड होगा, होगा कि नहीं, 15 बार में डिवाइड हो गया ना। अब इस 1 और इस 5 को आपस में जोड़ दीजिए, 5 और 1 6 बन जाएगा। देखो ये 6 ही तो था, 6 बन गया। अब सेम पैटर्न मैं यहां पे इस्तेमाल करूंगा कि 110 है, गुने की जगह मैं क्या करूंगा, डिवाइड का साइन ले लूंगा और देखूंगा 4 के बराबर आएगा कि नहीं। अब 5 से मैं जब इसमें डिवाइड दूंगा तो ये 22 बार में डिवाइड होगा। अब इन दोनों संख्याओं को आपस में जोड़ूंगा बिल्कुल ऐसे ही, तो 2 और 2 कितना हो जाएगा भैया, 4 हो जाएगा। देखो 4 ही तो था। अब सेम पैटर्न यहां पे इस्तेमाल कर दीजिए, 208 है, गुने की जगह आप डिवाइड ले लीजिए, डिवाइड ले लीजिए, आपको पता लग जाएगा यहां कौन सी संख्या आएगी। चलो 4 से डिवाइड कर देंगे यहां पे, चार पच्चे बीस, चार दुने का आठ, बावन आ गया। इसको आपस में जोड़ देंगे तो 5 और 2 कितना, 7 हो जाएगा भाई। सवाल खत्म, सवाल खत्म, 7 आ गया बी ऑप्शन। मुझे मालूम है बहुत सारे बच्चों को इसका आंसर लाने में मुश्किल हो जाती अगर मैं नहीं बताता तो, ठीक है दोस्तों। अब इसको आप क्या करें, एक लाइक तो बनता है ना भाई, एक लाइक और एक शेयर तो बनता है जब आपको इस तरह की वीडियो हम बना के अपलोड करते हैं और आपकी एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से होती है। अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, यदि 123 बराबर 14 और 323 बराबर 22 तो चार सौ चौरासी बराबर क्या होगा? बताइए, कितना बेहतरीन क्वेश्चन है। 123 से 14 बनाना है, 323 से 22 बनाना है। अब यह भी बड़ी संख्या है 123 और छोटी संख्या बनानी है, बनानी है कि नहीं? अब देखो आप इसमें क्या कर सकते हो, आपको बनाना है 123 से 14। सेम लॉजिक होना चाहिए, जो लॉजिक यहां लगेगा वही यहां पे और वही लॉजिक यहां पे। एक दो तीन, आप करोगे क्या, एक का भी स्क्वायर, दो का भी स्क्वायर, तीन का भी स्क्वायर कर दो, कर दीजिए। एक का स्क्वायर करेंगे एक, दो का स्क्वायर करेंगे चार, तीन का स्क्वायर करेंगे नौ हो जाएगा, और आपस में सभी को जोड़ देंगे। नौ और चार तेरह, तेरह में एक जोड़ेंगे चौदह हो जाएगा। बात समझ में आई? बिल्कुल सेम लॉजिक यहां लगाना, 323 है 22 के बराबर। जैसे मैंने यहां पे इन तीनों का स्क्वायर किया, बिल्कुल वैसे ही यहां पे भी इन तीनों का स्क्वायर कर दूं। तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, जोड़ दो आपस में भाई। नौ और नौ अठारह, अठारह में चार जोड़ोगे बाईस आ जाएगा। बाईस आ गया कि नहीं? सेम लॉजिक लगा दीजिए, चार सौ चौरासी है, तीनों का क्या कर दो, स्क्वायर कर दो, और फिर देखो ये संख्या आपको मिल जाएगी। चार का स्क्वायर सोलह, आठ का स्क्वायर चौसठ और चार का स्क्वायर सोलह। क्या करोगे, आपस में जोड़ दोगे, ठीक है। सोलह और सोलह बत्तीस, बत्तीस में जोड़ेंगे चौसठ तो ये हो जाएगा छियानवे, ठीक है, छियानवे, जो कि हमारे सी ऑप्शन में दिया गया। बिल्कुल सही जवाब, आसानी से कर लिया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि किसी महीने की चार तारीख को शनिवार है तो उसी महीने की 25 तारीख के दो दिन बाद कौन सा दिन होगा? 25 तारीख के दो दिन बाद, ठीक है, 25 तारीख के दो दिन के बाद में, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। ये जो शब्द कहता है ना, इन शब्दों का ही ध्यान रखना होता है, वरना आंसर गलत आ जाता है। देखो उसने बोला है कि चार तारीख को कौन सा दिन है भाई, शनिवार का दिन है। चार तारीख को जब शनिवार है तो दोबारा से शनिवार कौन से दिन पड़ेगा? आपको पता है कि कोई भी दिन हो सात दिन के बाद रिपीट होता है। जब चार तारीख का शनिवार है तो फिर से शनिवार ग्यारह तारीख को पड़ेगा, फिर से शनिवार ग्यारह तारीख को रहेगा। अब ग्यारह तारीख को शनिवार है, फिर से सात दिन बाद शनिवार रहेगा, यानी कि ग्यारह में सात जोड़ देंगे, अठारह तारीख को फिर से शनिवार का दिन आएगा। आएगा कि नहीं? अठारह तारीख को फिर से शनिवार आएगा। अब अठारह के बाद फिर से शनिवार कब आएगा? अठारह में सात जोड़ देंगे, यानी कि पच्चीस तारीख को फिर से शनिवार का दिन आएगा।
ठीक है, फिर से शनिवार का दिन, यानी कि 25 तारीख का शनिवार है। अब उसने बोला था कि 25 तारीख के दो दिन बाद, यानी कि दो दिन के बाद, दो दिन हटा दो, 25 तारीख के बाद मैं दो दिन हटा दूंगा, यानी कि 26 को हटा दूंगा और 27 को हटा दूंगा, दो दिन के बाद, 25 तारीख के दो दिन के बाद, यानी कि ये दो दिन के बाद, ये दो दिन के बाद कौन सा दिन आएगा, 27 के बाद 28 आएगा। अब 28 को इसका मतलब कौन सा दिन होगा, देखो जब 25 का शनिवार है तो फिर 26 का रविवार होगा, 27 का सोमवार होगा और 28 का कौन सा दिन हो जाएगा, मंगलवार। मंगलवार। सवाल खत्म। सवाल अच्छे से समझ में आ गया सभी को। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या को चुनिए। ये चार संख्याओं में, यानी कि चार ऑप्शन में कोई एक संख्या विषम होगी, वही बतानी है। अब यहां पे सबसे सरल तरीका है कि आप कॉमन ढूंढिए। 127 है, एक सौ उनचास है, एक सौ सड़सठ है और ये एक सौ उनहत्तर है। कभी-कभी हम इनका योग भी करते हैं, बारह एक और दो तीन और सात दस हो जाएगा, ठीक है, नौ चार तेरह और एक चौदह हो जाएगा, छह बारह तेरह और एक चौदह हो जाएगा, नौ और छह पंद्रह और एक सोलह हो जाएगा। इसका दस आया, इसका चौदह आया, इसका भी चौदह आया और इसका ज्यादा आया, यानी कि अलग तो नहीं बन पा रहा, योग करने से तो कोई फायदा हुआ नहीं। लेकिन मैं आपसे हमेशा एक बात कहता था कि आप स्क्वायर याद रखिए, स्क्वायर और क्यूब अगर आपको याद है तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिनमें आपको मदद मिलेगी डायरेक्टली सॉल्व करने में, क्योंकि ये किसी संख्या का स्क्वायर नहीं है, ये भी किसी संख्या का स्क्वायर नहीं है, ये भी किसी संख्या का स्क्वायर नहीं है। 169 13 का स्क्वायर होता है, यानी कि इन चारों में से हमें क्या करना था, विषम जो कि अलग होना चाहिए, यही है वो ऑप्शन जो अलग है। सही है कि नहीं? चलो अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है सात अट्ठाईस नौ पैंतालीस ग्यारह छियासठ, दोनों ही जगह क्वेश्चन मार्क, यानी कि दो ही संख्या फाइंड करनी है, ऑप्शन में भी दो संख्या है। प्रश्न बहुत मुझे अच्छा लगा, ये ये प्रश्न मुझे बहुत अच्छा लगा। देखो अभी पहले सबसे पहले क्या करोगे, एक संख्या को छोड़ के रिलेशन बनाएंगे आप। जैसे सात से नौ हो गया, नौ से ग्यारह हो गया, और ग्यारह से क्या हो जाएगा, देखो सात में आप दो जोड़ोगे तो नौ, नौ में दो जोड़ोगे ग्यारह, तो ग्यारह में भी दो जोड़ोगे तेरह, यानी कि पहली संख्या तो आपको मिल गई तेरह। और ऑप्शन में सभी में पहली संख्या तेरह है तो हम आंसर नहीं कर सकते। अगर एक ही ऑप्शन ऐसा होता जिसमें पहले तेरह होता तो वही सही हो जाता। यहां तक तो बात समझ में आ गई है। अब देखो दूसरी संख्या कैसे फाइंड करेंगे आप। देखो यहां पे सात का मल्टीप्लाई आपने चार से किया तो अट्ठाईस, नौ का मल्टीप्लाई आपने पांच से किया पैंतालीस, ग्यारह का मल्टीप्लाई आपने छह से किया छियासठ, यहां चार से मल्टीप्लाई हुआ, यहां पांच से हुआ, यहां छह से हुआ, तो फिर यहां कितने से हो जाएगा भैया मल्टीप्लाई सात से हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। अब यहां पे इस संख्या का मल्टीप्लाई होगा ना सात से, तभी तो पता चलेगा ये। तो ये वाली संख्या तो हमारी तेरह है, तो तेरह का मल्टीप्लाई सात से करेंगे तो इक्यानवे होता है, नाइन्टी वन। तो तेरह और इक्यानवे ये दोनों संख्या हो जाएंगी हमारी, जो कि सी ऑप्शन में है। क्लियर ना? अभी भी यह लाइक नहीं किए हो क्या? अभी भी लाइक नहीं किए हो तो कर दो, और शेयर नहीं किया तो कर दो, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।